मेरा नाम Suresh Umrao Bhosle, मेरा गांव चोंडी आंबा, तालुका बसमत, जिला Hingoli से हूँ। <clears throat> मैंने STRY के अंतर्गत कृषि विज्ञान केंद्र तोंडापुर, जिला Hingoli, यहाँ पर सर दो सन दो हज़ार उन्नीस बीस में इसको रेशम कीटक संगोपन के बारे में जो प्रशिक्षण लिया था। यह एक कृषि पर आधारित उद्योग है। इस उद्योग से उद्योग में ज़्यादा लागत की ज़रूरत भी नहीं है, नहीं होती है। कृषि खेती के कार्यों के साथ रेशम संगोपन द्वारा आप अच्छी कमाई कर सकते हैं, ऐसा मैंने सुना था। और इस प्रशिक्षण के दौरान आधुनिक तकनीक के साथ जिस जिसमें रेशम के कीड़ों का पालन करके रेशम उत्पादन ले सकते हैं। इसके बारे में पूरी जानकारी मैंने शहतूती रेशम के प्रशिक्षण से ली है। रेशम के बारे में अलग अलग शहतूत के वृक्ष लगाना और इसके बाद वैरायटी पत्तों में प्रोटीन्स का कितना परसेंटेज रहता है और अच्छे और स्वच्छ पत्तियों के वजह से ही रेशम कीटकों के घोंसले बनते हैं और मार्केट में अच्छा भाव मिलता है। और अच्छा भाव मिलने की वजह से हमारा यह उद्योग बहुत ही अच्छा अच्छी तरह से चलता है। मेरे पास रेशम का संगोपन गृह है और इस संगोपन गृह के पास मैंने शहतूत वृक्ष पी की बुआई की है, जो कि इसके पत्ते की क्वालिटी बहुत अच्छी है और यह रेशम कीटकों को काफ़ी है। इस प्रशिक्षण से मुझे बहुत ही लाभ हुआ है और मैं इस प्रशिक्षण के दौरान रेशम कीटक संगोपन के लिए जो भी तकनीक लगती है इसका उपयोग यहाँ पर करता हूँ। मेरी एक बैच से बाईस से बाईस दिन में मुझे कम से कम चालीस पचास हज़ार रुपये मिलता है। इस उद्योग को ग्रामीण क्षेत्र में कम लागत में शुरू कर सकते हैं। इससे जल्दी उत्पादन प्रारंभ होता है। इस उद्योग को कृषि एवं अन्य घरेलू कार्यों के साथ भी अपना सकते हैं। खास बात है कि इस उद्योग से महिलाएं अपनी खाली समय का सदुपयोग कर सकती है। धन्यवाद।